आपों की जाज करने के लिए कई तरीके के चार्ट्स का इस्तमाल किया जाता है इसमें सबसे कॉमन है अंग्रेजी का, फिर है हिंदी, उसके बाद E शेप और C शेप लेकिन इसके अलावा भी भहुत सारे चार्ट्स होते हैं जिसे आपों की जाज की जाती है वो कौन सा चार्ट है जिसे हमें प्रैक्टिस करनी चाहिए, जिसे कि हम सारे चार्ट्स को आसानी से पढ़ लें साथी साथ अगर ये चार्ट हमरे पास नहीं है तो हम इसे कहां से खरीदें तो इन सारी चीजों को आज हम जाते हैं, let's know it अगर आप किसी एट चार्ट को उपर से लेकर नीचे लास लाईम तक आसानी से पढ़ लेते हैं तो आप किसी भी चार्ट को आसानी से पढ़ सकते हैं जिसे कि हम 6x6 vision कहते हैं, इन चार्ट को पढ़ने के लिए आपकी जो दूरी है वो 20 फिट की होने चाहिए यानि जहां आप खड़े हैं और जहां पर यह चार्ट आपने लगाया है वहां का distance 20 फिट का होना चाहिए तो बहुत सारी लोग यह सोचते हैं कि हमें सारे चार्ट को लगा कर उनकी practice करने चाहिए तो नहीं किसी एक चार्ट को लगा कर अगर आप अपनी practice करते हैं और last line को भी आप आसानी से पढ़ लेते हैं तो आप सभी चार्ट को आसानी से पढ़ लेगे मतलब यहां पर यह होता है कि आपका vision अगर 6x6 है यानि किसी एक चार्ट में आप उपर की first line से लेकर अगर नीचे की last line को आप आसानी से पढ़ लेते हैं तो इसका मतलब है कि आपका vision 6x6 है तो अगर आपका vision 6x6 है तो चार्ट कोई सब में हो किसी भी shape का हो किसी भी design का हो उसके आप सारे letters आसानी से आप पढ़ सकते हैं या फिर और शेप आपको आरेंज करना चाहिए जिससे कि आपको पता नहीं कौन सा मेडिकल में आ जाएगा तो आप सब की तयानी करना जाएं तो ऐसा कभी न सोचिए अगर आपने किसी भी एक चार्ट से अपनी आँखों को चेक किया है और आपकी आखे 6x6 हैं तो आप कोई सबी चार्ट हो आप उसे आसानी से पढ़ सकते हैं आप सवाल यह आता है कि अगर आप इस चार्ट को खरीदना चाहते हैं तो आप इसे कहां से लें यह हर आउनलाइन स्टोर पर आपको मिल जाएगा Amazon और Flipkart पर भी यह उपलग है इसे आप 100 से 200 की रेंद में आसानी से खरी सकते हैं बट याद रखिए कि जब भी आप अपनी आँखों को चेक करेंगे तो आँखों से इस चार्ट की दूरी 20 फिट होनी चाहिए तब ही आपको रेसी मिलेगे अगर आपके कोई सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट आप्शन में कमेंट कर सकते हैं I will definitely reply you So keep smiling, see you in next video